जय हिंद। क्या आप भी मध्य प्रदेश पुलिस का फॉर्म भरने वाले हैं? तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे आप लोगों के मध्य प्रदेश पुलिस के लिए आप लोगों को आवेदन करने के लिए कौन कौन से documents यहाँ पर लगने वाले हैं। ठीक है, फॉर्म भरते समय आप लोगों को कौन कौन से documents लगेंगे और फाइनल आप लोगों का जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय कौन कौन से documents लगने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो है, जो अदर स्टेट वाले हैं उनको क्या करना है फॉर्म भरने के लिए, इसकी भी जानकारी इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अगर मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक के लिए बेस्ट बुक की अगर हम बात करते हैं तो ये आप लोगों का चक्षु जो प्रकाशन है इसने एक बहुत ही अच्छी बुक निकाली है, जिसमें आप लोगों को जो है 2100 प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ साथ प्रैक्टिस सेट भी यहाँ पर जो है अवेलेबल करवाया है। ठीक है, और इस बुक में आप लोगों को मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान डिटेल्स में भी जो है दिया हुआ है। अगर आप मध्य प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो इस बुक को आप ज़रूर जो है बाय कर लीजिएगा। यहाँ पर फ्लिपकार्ट, अमेजन पर यह उपलब्ध है, आप लोगों को ऑफलाइन भी जो है किसी भी स्टोर पर मिल जाएगी। साथ ही एक चीज़ आप लोगों को याद रखनी है कि प्ले स्टोर से जो है परीक्षा ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर आप लोगों को ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो है अवेलेबल हो जाती है। ठीक है, तो आप जो है यहाँ पर आप जैसी भी पढ़ाई कर रहे हैं उस आधार पर आप अपनी टेस्ट सीरीज अगर लगाते हैं तो आपको अपना लेवल जो है पता चल जाता है। ठीक है, अगर यहाँ आप जो है मेरा कोड SUPER40 use करते हैं टेस्ट सीरीज़ में तो आप लोगों को 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ऐसे भी काफ़ी सस्ती टेस्ट सीरीज़ जो है आपको परीक्षा ऐप पर अवेलेबल हो जाती है। अब यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें आप लोगों को फॉर्म भरते समय कौन कौन से जो है documents की आवश्यकता यहाँ पर पड़ने वाली है। सबसे पहले देखते हैं कि आपके फॉर्म भरते समय आपको कौन कौन से documents यहाँ पर चाहिए। तो देखिए, सबसे पहला है आधार पंजीयन आप लोगों का अनिवार्य है। ठीक है, दूसरा बायोमेट्रिक सत्यापन जो है, आप यहाँ पर दोनों चीज़ों को अगर ऐड करते हो तो आपको जो है MP online की जो ऑफिशियली साइट पर वहाँ पर आप लोगों को जो है पंजीयन होना आवश्यक है। ठीक है, और उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बना के दे दिया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा या आई बटन पर मैं वीडियो डाल दूँगा। सबसे पहले आपको जो है व्यापम का पंजीयन आप लोगों को ज़रूरी है, वही सबसे पहला स्टेप आप लोगों का मध्य प्रदेश पुलिस ऑनलाइन फॉर्म के लिए यहाँ पर रहने वाला है। ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म जैसे आप लोगों के स्टार्ट हो जाएंगे तो मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक डाल दूंगा, है ना, डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर से आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। दूसरा, रोजगार कार्यालय जो है आप लोगों का 12th के बाद जो रोजगार पंजीयन होता है वो यहाँ पर जो है ज़रूरी है। ठीक है, और फॉर्म भरते समय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को आप लोगों को स्कैन करके अपलोड करना है, फ़ोटो और सिग्नेचर। मतलब फ़ोटो आप लोगों की 3 महीने पुरानी जो है फ़ोटो होनी चाहिए, अगर वाइट बैकग्राउंड में आप लोगों की फ़ोटो यहाँ पर रहनी चाहिए। ठीक है, और यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को याद रखना, जब आप फ़ोटो खिंचवाएंगे तो उस फ़ोटो पर पर्टिकुलर डेट यहाँ पर मेंशन होना आवश्यक है कि आपने फ़ोटो को कब खिंचवाया था। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो आप लोगों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय कौन कौन से documents चाहिए, तो बाकी यहाँ पर आप लोगों का जो है शिक्षा प्रमाण पत्र, ठीक है, 10वीं 12वीं की मार्कशीट है ना, आधार कार्ड, ठीक है, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई भी एक, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, जन्म तिथि के लिए कोई भी एक प्रमाण पत्र यहाँ पर आप लोगों को चाहिए, रोजगार पंजीयन का प्रमाण पत्र चाहिए, ठीक है। ये documents जो है आप लोगों को बाद में लगेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, ठीक है। वैसे अगर आपको इसको मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती से जुड़ी आपको पूरी फिजिकल और सिलेबस की पूरी जानकारी चाहिए तो ऑलरेडी मैंने वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा चैनल पे जाके देख लीजिएगा, ठीक है। और इसका जो किस प्रकार से रहने वाला आपका जो एग्ज़ाम होगा सबसे पहले 6 मार्च को, ठीक है, और यहाँ पर फिर आप लोगों का फिजिकल होगा, ठीक है, उसके बाद मेडिकल और फिर डॉक्यूमेंट जो सत्यापन है वो प्रक्रिया यहाँ पर होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्म भरने का आपका जो वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा कि स्टेप बाय स्टेप आप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो पंजीयन आप अगर नहीं किया है, ठीक है, तो व्यापम का पंजीयन कैसे करना उसका भी वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।